जैमाता दी दोस्तों, दूद पीना स्वास्त के लिए बहुत फाइदिमंद होता है। दूद में लगभग वो हर्टत्व मौजूर होता है, जो शरीर के लिए आवश्यक होता है। ये विटामिन, कैल्शियम, प्रोटीन, नियाजिम, फॉस्फोरस और प्रोटेश्यम का खज दूद पीने से हमारे शरीर को ताकत भी मिलती है। अकसर कुछ लोगों को ये समझ नहीं आता है कि ठंडा दूद पीना से हे तमंध होता है या फिर गर्म, कई लोगों को लगता है कि गर्म दूद पीना उतना से हे तमंध नहीं होता है। जितना कि ठंडा दूद पीना, ब गरम गरम दूधाब की सहायता कर सकता है दूध में मिठाज के लिए चीनी नडाले, मीठाद दूध का फकारक होता है। चीने मिलाकर पीने से केल्स्चम नश्ट होता है। अगर मीठे की जरुरत हो, तो शहेद मुनफ कया में स्री डालें। हर रोज गरम दूध पीने से हमारे दात और हड़े डया मजबूत बनती हैं और हड्यायों में केल्स्चम की पूर्ती होती है। दो, प्रोटीन का खजाना, दिन की शुरुवात में एक खिलास गरम दूध पीने से शरीर दिन भरूर जावान बना रहता है और इसके साथ ही ये मान सपेश्यों के विकास के लिए भी बहुत जरूरी है। 3. कबज की समस्या, दूध पाचन के लिए बहुत ही फायदे मन्द होता है। जिन्हें कबज की समस्या हैं वो गर्म दूध को दवा के तौर पर अपना सकते हैं। 4. ठकावट दूध करता है। अगर आप काम करने के दौरान बहुत जल्दी ही ठक जाते हैं तो आपको गर्म दूध पीना शुरू कर देना चाहिए। इससे खास तोर पर बच्चों को हर रोज दूध पीने के लिए दिया जाना चाहिए।